कच्छ एक रहस्यमय किताब की तरह है जिसके कई पन्ने अभी अनसुलझे हैं। आज मैं लेकर आया हूँ ऐसी ही उलझी हुई कड़ी की तरह एक जगह जो बहुत ही भूतिया और बहुत ही रहस्यमयी कही जाती है। कच्छ में वेस्टर्न एंड पे एक खंडेरनुमा किला मौजूद है जो कि अब केवल अवशेष मात्र है, लेकिन इस किले की दीवारें अभी भी चीख चीख कर अपने संशोधन की गुहार लगा रही है। यह किला इतना भयंकर है कि लोग यहाँ दिन को भी जाने को डरते हैं। लेकिन ऐसी क्या बात है इस स्थान पर जो कि इस जगह को काफ़ी इंटरेस्टिंग या फिर यूँ कहा जाए कि रहस्यमय बनाती है। तो चलिए पहले जानते हैं इस जगह के जुड़े हुए इतिहास के बारे में कुछ बातें। कच्छ की कई किताबों में इस जगह का उल्लेख अलग अलग तरीके से किया गया है, जैसे कि कच्छ संस्कृति दर्शन में इस किले को कच्छ गुजरात में कहे जाने वाली फेमस कथा ओथल पदमणी और ओढोजाम से जोड़ा गया है। इस कथा के अनुसार ओथल नामक एक अप्सरा जिससे ओढोजाम नामक व्यक्ति को प्रेम हो जाता है और ओथल पदमणी राजा ओढोजाम से इस शर्त पर विवाह करती है कि वो अप्सरा है, इस बात का राज अगर उसने किसी को बताया वो उसी दिन पृथ्वीलोक छोड़कर देवलोक चली जाएगी। विवाह के कई साल बाद उनको पुत्र प्राप्ति होती है और उनका वैवाहिक जीवन भी काफ़ी अच्छी तरह से चल रहा होता है। लेकिन एक बार ओढेजाम से एक बहुत ही बड़ी भूल हो जाती है। ओथल के अप्सरा होने का राज सबको बता देते हैं। जैसे ही यह बात ओथल पदमणी को पता चलती है वो अदृश्य हो जाती है और देवलोक पहुंच जाती है। लेकिन उससे पहले उसने ओढेजाम को यह वचन दिया कि जब उसके पुत्रों के विवाह हो गए तो वो एक दिन के लिए वापस पृथ्वीलोक पर आएगी। वादे के मुताबिक जब ओढाजाम और ओथल पदमणी के पुत्रों के विवाह रचाए जाते हैं तब देवलोक से एक दिन के लिए पृथ्वीलोक पर आती है और विवाह पूर्ण करके वो एक दिन में वापस चली जाती है। इस कथा को ऐसा कहा जाता है कि एक हज़ार साल या उससे भी ज़्यादा हो गए। और ये स्थान मौजूद है कच्छ के एक पहाड़ पे, जिसे maniyarogadh कहते हैं, जो कि इतिहास के खोए हुए एक पन्ने की तरह एक एक पत्थर करके बिखर रहा है। अब जानते हैं इससे जुड़ी हुई स्थानिक दंत कथाएं। एक कथा ये भी प्रचलित है कि यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा और विशाल सांप रहता है। और दूसरी एक कहानी है, साल में एक दिन कोई एक तारीख को जब रात को ये पूरा किला जागृत हो जाता है और लोग भी यहाँ पर दिखाई देते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ आत्माओं की। इसका कोई ऐतिहासिक लेख नहीं है, ये सिर्फ लोगों की दंत कथाएं मात्र है। तो ये थी एक रहस्यमय और भूतिया माने जाने वाली ऐतिहासिक जगह
जिसे ओढोजाम ने होथल के लिए बनवाया था। तो चलो आपको लेकर चलते हैं maniyarogadh.
जो कच्ची सड़क दिखाई दे रही है वही जा रही है maniyarogadh, maniyarogadh की ओर। ये जो आप रास्ता देख रहे हैं गूगल में इस तरह से कुछ दिखा रहा है, तो इससे आगे कच्चा रास्ता है और गूगल बोल रहा है कि वन किलोमीटर तक चलना पड़ेगा हमको बाइक लेके इन रास्तों पे। और मैं अकेला जा रहा हूँ इस जगह पे, उसके बारे में काफ़ी सुना हुआ है। फाइनली मैं पहुँच चुका हूँ और ऊपर चढ़ रहा हूँ अभी। इस वक्त मैं पहुँच चुका हूँ अभी नाव हूँ maniyarogadh, मणियारा फोर्ट में। और मतलब फोर्ट की हालत इतनी ख़राब है, पूरी तरह से झाड़ियाँ वगैरह हो रखी है यहाँ पर पूरी।